कि नमस्कार मत्रों यूटूब की ओन्लाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है अभिनेल्मन है मैं नरेश कुमार आप सब के विश्पने उपस के तू हिंदी की प्लासों को ले करके और हिंदी की जो कछाएं है वो नियमित रूप से अपनी जारी है कि चरंबत तरीके से अपना स्लेवर जो है आगे चल रहा है और मैं सभी छात्रों से अपील करता हूं कि इस कोरोना संक्रमन के दोरान घर पर रहें सुरक्षित रहें और वहीं अध्यान करें कि आप सबकी सवदा के लिए हम ओन्लाइन क्लाफों को लिकरती आप सभी के वी तुपक्षित नियमित रूप से रहें है इसनी कर्ष्या में हमने जो पास बढ़ाता पूर रितूराज पढ़ाता कल्यादान कल्यादान पढ़ा था रितूराज का मैं समझता हूं अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा दो पार्टों में उसकी वीडियो थी पीछे से स्लेवस तो इसलिए स्टार्ट किया कि आगे से स्लेवस है वो कुछ हट सकता है इसलिए अपनी मेहनत जो है व्यार्ट नहीं जाए इस कारण से स्लेवस को मैं पीछे से स्टार्ट कर रहा हूं आज जो है हम पढ़ेंगे नागार्दिन के बारे में नागार्द नागार्द की दो कविताएं अपने स्लेवस में हैं एक है कल और आज इसमें दोस्तों ग्रीश्म के बार वर्षा रिफु का वर्णन है आज जो है वर्षा रिफु का दो तक है और कल जो है ग्रीश्म का दो तक है ठीक है दूसरी जो अपने स्लेवस में नागार्दिन की जो करता है एक लगू करता है और जी है उसा की लाली उसा की लाली उसा की लाली जो करता है इसमें प्राचे का वर्णन किया गया है उसा का मतलब क्या होता है पूर उदर से पूर्व की जो इस्टिथी होती है जब आधास में लाल्बाद से युक्त होता है जहां से फूर निकलता है उस इस्टिथी को अपन उसा कहते हैं। उसका बढ़न इसमें किया है, उसकी सुंदर्ता का बढ़न इसमें किया है, ठीक है? सबसे पहले इस नागारजुन का जीवन पर चे देख लेते हैं हिंदी और मैच मेल के एपसिम लेकर और कभी नागारजुन का जन्म विहार राज के दरवंगा जिले के सत लखा गाउ में हुआ सत लखा गाओं में हुआ था किस्पन में हुआ था 1911 इस्वी में सत लखा में पुर्के दोस्तों नागा अर्जुन का जो जन्म हुआ था 1911 इस्वी में कहा हुआ था सत लखा गाओं इनका जो मूल नाम था गू था वैदनात निस्त्र वैदनात मिस्ट्र गुमक कर जाती कि थे ही इनका मूल नाम था वैजनाथ मिस्ट्र आरमी सिक्षा संसुत पार्टाजा में हुई फिर अज्जन के लिए बनारास और कोलकाता गए 1936 में लंका गए और वहीं बहुत धर्म में दिख्षित हुए जब यह बहुत धर्म में दिख्षित हो गए थे सब इनका नाम क्या पढ़ाता दोस्तो नाजार जोन 1936 में का गए थे लंका लंका में क्या हुआ था बहुत धर्म में दिख्षित हुए थे इसमें दिख्षित हुए थे बहुत धर्म में दिख्षित हुए थे अब दोस्तों ये तो बहुत धर्मे दिक्षित होने के बाद जब ये बहुत धर्मे दिक्षित हो गए थे तब इनका नाम पड़ा था नागार जो इनका नहीं मूल नाम क्या था? वैदनात मिस्त्र था नागार जुनका जन सन 1911 में सतलखा गाओं में हुआ इनका जो मूल नाम था? वैदनात मिस्त्र वैदनात मिस्त्र जो थे 1916 में कहाँ गए थे लंका यानि कि स्री-लंका स्री-लंका में उस्तों क्या आता दोस्तों बहुत धंका बहुत समाज में बहुत धंका व्यापक प्रचार था बहुत धंका व्यापक प्रचार चल रहा था समाज में तो ये भी प्रभावित हुए और ये उसका अध्र करने के लिए घुमक कर जाती के तुछे ही थे इसलिए पर ये स्रीलंका पहुंचे है वहाए उन्होंने बहुत धर्म का अध्रम किया देखा उसको समझा और उसके बाद भर में क्या हुए दीख्षित हो गए और जब बहुत भर में दीख्षित हो गए ते इनका नाम क्या पढ़ गया दोस्तो नागारजों ची पढ़ गया नागारजों तर्स अधिए उन्होंने इन्गारज्ण सार्शक में नागारज्ण पत् contenido, या उत्ति अपनाम से process कि ये बात चांट लिए एंडर्लाइन कर लीए हंदी में नाजार जूं benefit रचनाए लिकी यह लिखाई और में जू लिखा करते जिस्मेठरी उपनाम से रचनाएं लिखी है नजा बढ़ा की में भी लिखन किया उनका संपूर्ण क्रतित में नागा अर्जुन रचना वली के साथ खंडों में प्रकासिते इसको भी आप एंडरलाइन कर सकते हीं और जो में नागा अर्जवन वथना वली के कितने खंडों में है उन को हिंदी अकासम मि दिर्ली का सिकर सम्मान उस्तर ब्रदेश का भारत वारती पुरस्कार चता व्यहार के वारत प्रषकार के राजन प्रसाथ पुरस्कार से इनको सम्मानिस किया गया सामें एक बोध से जहराई तक जुड़े नागारदिंग की आंदोलन धर्मी कवताओं को ब्यापक लोग दिया ता मिन इनकी प्रमुक्सरतिया कौन कौन सी है युगधरा युगधरा सतरंगे पंकों वाली हजार हजार बाहों वाली तुमने कहा था पुरानी दूटियों का कौरस आखिर एसा क्या कह दिया मैंने मैं मिलिटरी का बुड़ा घुड़ा तालार की मच्छियां ओम मंत्र भूल जाओ पुराने सपने अब देखो दोस्तों ज्यादा रचना है अपने को याद रखने की आवस्चत्ता नहीं है वाली जिए इनका जीवल पढ़के वी दो आ जाता है तो ज्यादा रखने की जड़ा से तीन यह दो या तीन रचना है अपन याद रख सकते युगधरा रख लो सत्तरंग ये पंक संधा उननीष और 1936 इश्वी में ये कहा गए श्री लंका गए श्री लंका में उस्तों में बहुत धरुका व्यापक प्रचाज प्रसार फ्युदा खेला हुआ तो जब वह नों ने महाजा कैंका बहुत धम को देखा समझा उसके ये प्रभावित हुए जब ये प्रभाव पर यह नागार्जुन का जीवन पर जाता है तो यह हिंदी में नागार्जुन के नाम से लिखते हैं तो दूदरा इनका पूर्ण काव्वे है फूर नागार्जुन रचनावली के कितने खंडों में साथ खंडों में है इतने खंडों में साथ और दो तिरेंटी रचनाई आज रचसके हैं युगदरा सतरंगे पंखों वाली हजार हजार बाहों वाली तुमने कहा था पुरानी जूपियों का कौराज आखिर ऐसा क्या कह दिया मैंने में मिलत्री का बूड़ा भुड़ा ताला अब मैं नाजार जुन के बारे में जो मैंने दिखा इसको साथ कर दिता हूं और उसके बार अगर साव पर चर्चापन करेंगे कि अब दो कंसा है कल और आज कल जो है वर्सा रिसूटा दो तक है आज वर्सा रिसूटा दो तक है रिसूटा जिसे समान कोछी वर्सा रिसूटा आज में क्या क्या परिवर्तन को जाते हैं इन दोनों का सामन जिसके कभी ने बहुत ही वाईनन कमीने किया है दूसरी जो करता है एक लभू करता है उसा साल का वड़नन कभी ने की आए प्राते कालीग जो सूर उदे से पूर जो एक लालिवा से जो भतावरण जो भुथा है उंस अब अभाद दिखाई की निकलने से पूर उसको अपन उसा कहते हैं और उसी उसा का वर्णन सभी ने किया है, ठीक है, देखते हैं, अब अपना काथ यहां से सुरू होता है, पास पर से देखते हैं पहले, नागार्विन की कलता कल और आज ग्वीश्मी की घोर पपिस्त भरी दुरहुता की पस्चाच वर्षा रिसु के पहेज और मन भावन परेशान हैं, दूरुता का मतलु बहुत कखिन पाके के पश्चाच वर्षा रिसु की सहठ और मन और उसके बाद जब वर्षा रिसु की सहट और मन को अच्छे लगने वाली होती है, सहट होती है, बसको प्रिय होती है, उसका वर्णन कभी ने हाँ, या कहने के मतलब वही बताते बीशी रिशूके प्रतित के कारण सिस्टादा जो हाल था बिहाल था किसान परिशान था प्रकृते होती है तो तो कि उसके बतीर वहाँ किसे सहर तरल और आनन्द पूर्दान करने वाली होते हैं इसका वर्णन कभी ने किया है ग्रीज में लित्व के हतास एवं उदास मुख क्रशक धूल इसनान करके पक्षी वराने यही तो ग्रीज में लित्व का वर्णन है ग्रीज में क्या होता है कि हतास और उदास मुख क्रशक क्रशक किसान वो अ्धार होंता है। तीजी आफ़े चुंड होता नहीं होती है। जूठे करता है। करता है, वहीं दूसरी और प्रकृट्री गंद किस्ञत्ता को धिताता है। कोई बेची जगत में या इस प्रकृति के अलग इस्थाई नहीं है उसमें निश्चित रूप से परिवर्षन होता रहता है बर्षा जितु का आगमन परिवर्तन का संकेश है बर्षा के आगमन से प्रकृती रूपी सुकन्या नत्य कर्टी हुई प्रकृती को क्या बता दिया है प्रकृती रूपी सुकन्या प्रकृती को क्या बता दिया है एक कन्या बता दिया गया है और वो ऐसा लग रहा है जैसे दूसरी जो कविता है उसाती लाली ये तो अपने पहले वारे में परिवर्तन की और इसारा कर रही है एक ग्रिशिस्प समाथ होने के वाद बरसर इतु है लोगा प्रकृति रुपी जो क्या कर रही हो नर्थ कर रही हो दूसरी करता एक उसाती लाली है जिसमें सूर उदैसे पूर्व का वर्ड़न कभी में चिय होता है कि लागार जुन जोंके इनका प्रकृति से क्या लगा हो था प्रकृति प्रेंग को लर्षाता है कि शिशू रूप में उक्तिय सूर्य की एक तिल सटा से कभी का मन अभी रूच हो जाता है सूर्य को किसका रूप बता दिया इसमें सूर को क्या बता दिया है सिसू बता दिया है क्या बता दिया है सिसू का रूप दे दिया गया है जिस परकार जो सिसू होता है सब को प्रिय होता है उसी परकार उगता हुआ सूर जो सिसू रूप में होता है सब अबस्ता में जो होता है वो भी सभी को क्या लगता है? प्रिये लगता है. तता हुद्भर होती सूर्फ की कैसरी आवाते जो की हमगरी के सुन जो तिखर का आभास दे रही है हमाले की यूँपी उँची चूटी conservatives वो जब कैसे दिखाई दें जब सूर्फ उद्भ SHOTी अटा है इस और फिस कभी को एक बैया की इस सुंदर्टा को देखकर कभी ये कहता है कि कहीं इसा नहीं हो कि ये सुंदर्टा मेरी आखों के सामने से हच जाए तो इसलिए कभी सुंदर्टा को इस परश्की से लिखता रहता है तो दोस्कों धन्यवाद झाल, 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 झाल